नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना कि अगर आप लोगों ने अभी तक target with P S Parihar test series app को डाउनलोड ना किया हो तो target with P S Parihar app को आप लोग जरूर डाउनलोड कर लें। उसमें भारत की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के टेस्ट सीरीज उपलब्ध करा दिए गए हैं, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो UPPSC हो, चाहे वो यूपी ट्रिपल एससी हो, कांस्टेबल भर्ती हो, कोई भी भर्ती हो, उनके पुराने पेपर जो है सॉल्व पेपर और मॉक टेस्ट इत्यादि सब कुछ उपलब्ध करवा दिया गया है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहां से जाकर के आप लोग ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं अथवा target with P S Parihar dot com website को भी विजिट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। और सबसे पहली सूचना है भर्तियों के लिए EWS कल्याण बोर्ड का गठन। EWS आरक्षण में तमाम तरह की विसंगतियों की शिकायतें आ रही हैं और बहुत सारे लोगों की अलग-अलग डिमांड भी है। इसके लिए लिखा हुआ कि देश का पहला EWS वेलफेयर बोर्ड यूपी में शिक्षण संस्थानों और नौकरियों में आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के आरक्षण पर रखेगा नजर। प्रदेश में आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए EWS वेलफेयर बोर्ड का गठन होगा। यह बोर्ड शिक्षण संस्थानों व नौकरियों में EWS आरक्षण संबंधी नियमों के पालन की निगरानी करेगा। यह बोर्ड समय समय पर EWS के कल्याण के लिए सरकार को अपनी सिफारिशें भी देगा। इसमें तकनीकी व शिक्षा विभाग और भर्ती आयोगों के उच्च स्तरीय प्रतिनिधि शामिल होंगे। ऐसा प्रयोग करने वाला यूपी देश का पहला राज्य होगा। शासन ने दो से तीन दिन के अंदर इस बोर्ड का प्रारूप मांगा है और इसके अनुसार मामला, अ, समाज कल्याण मंत्री पदेन अध्यक्ष और समाज कल्याण राज्य मंत्री पदेन उपाध्यक्ष होंगे। शिक्षा विभाग, तकनीकी शिक्षा विभाग, चिकित्सा शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव इस बोर्ड के सदस्य होंगे और यूपी लोक सेवा आयोग अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष व उनकी ओर से नामित अधिकारी भी बोर्ड में शामिल होंगे। इस प्रारूप को नई सरकार के गठन के तत्काल बाद होने वाली कैबिनेट में रखे जाने की योजना ये पहली घोषणा हो सकती है। EWS बोर्ड तो चलिए ठीक है, कोई बात नहीं है, होना चाहिए, लेकिन जितनी भी भर्तियां हैं उसके लिए भी समस्त प्रतियोगी छात्रों के लिए भी एक वेलफेयर बोर्ड होना चाहिए कि आखिरकार ये जो भर्तियां वो तीन तीन साल से चार चार साल से क्यों फंसी हैं, भर्तियां समय पे कंप्लीट क्यों नहीं करवाई जाती हैं, प्रश्न पत्र गलत क्यों बनाए जाते हैं, उत्तर कुंजी समय से जारी क्यों नहीं की जाती है, परिणाम समय से जारी क्यों नहीं किया जाता है, विद्यार्थियों को नियुक्ति, अ, नियुक्तियां जल्दी क्यों नहीं मिलती हैं, इसके लिए भी एक बोर्ड का गठन होना चाहिए। फिलहाल EWS के बारे में भी बात हो रही थी। EWS के लिए विद्यार्थी कई दिनों से संघर्ष कर रहे थे। खासतौर से इन विद्यार्थियों की ये मांग है कि EWS में भी समान आरक्षण की तरह उम्र सीमा में छूट दी जाए, यानी जिस तरीके से SC, ST और OBC को भर्तियों में तीन साल, चार साल, पाँच साल की अलग-अलग कैटेगरी में छूट मिलती है, उसी तरीके से इन विद्यार्थियों की भी मांगे थी। और भी बहुत सारी मांगे हैं कि, अ, कि जो ये आरक्षण है वो पूरी तरीके से इसका पालन नहीं किया जाता है और पूरी तरीके से छूटें प्रदान नहीं की जाती हैं।
उसके लिए विद्यार्थी लगातार संघर्ष कर रहे थे और बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जो EWS को उम्र सीमा में छूट देते हैं। तो ये मांग यूपी में विद्यार्थी बहुत दिन से कर रहे थे और ऐसा लगता है कि अब हो सकता है कि ये मांग विद्यार्थियों की पूरी हो जाए। इन विद्यार्थियों ने एक ग्रुप बनाया, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। अगर आप लोग चाहें तो उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आज के समाचार पत्रों में भर्तियों के बारे में सूचनाएं दी गई हैं। नई सरकार के गठन के बाद खुलेंगे शिक्षक भर्ती के दरवाजे। प्राथमिक से लेकर के उच्च शिक्षा तक भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू करने की तैयारी। प्राथमिक से लेकर के उच्च शिक्षा तक शिक्षक भर्ती के दरवाजे जल्द ही खुलेंगे। नई सरकार के गठन के बाद में भर्ती संस्थाएं नए विज्ञापन जारी करने की तैयारी में हैं। माध्यमिक शिक्षा में भर्ती के लिए संस्थाओं को हजारों पदों के अधियाचन मिल चुके हैं। बात टीजीटी और पीजीटी की हो रही है। माध्यमिक शिक्षक माध्यमिक शिक्षा में भर्ती के लिए हजारों पदों के अधियाचन मिल चुके हैं। वहीं पर प्राथमिक एवं उच्च शिक्षा में भी हजारों की संख्या में पद रिक्त हैं। ये तो सभी को मालूम है, हम लोगों ने बहुत सारे वीडियोस बनाए, इसमें नई बात नहीं कि पद रिक्त हैं। और यूपी विधानसभा चुनावों से पहले इन पदों पर भर्ती के लिए कई आंदोलन भी हुए थे। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को सहायक अध्यापक टीजीटी और प्रवक्ता के तकरीबन पाँच हजार पदों का अधियाचन ढाई माह पहले ही मिल गया था। उस वक्त अभ्यर्थियों ने नए विज्ञापन के लिए चयन बोर्ड पर कई बार धरना प्रदर्शन भी किया था, लेकिन चुनाव आचार संहिता लागू हो जाने के कारण चयन बोर्ड विज्ञापन जारी नहीं कर सका। इन पाँच हजार पदों में से दो सौ नवासी पदों पर टीजीटी पीजीटी 2016 के चयनित अभ्यर्थियों का समायोजन किया जा चुका है, जबकि पिछले पाँच जबकि 500 पदों पर टीजीटी पीजीटी 2021 के चयनित अभ्यर्थियों का समायोजन होना है। इसके बाद भी तकरीबन बयालीस सौ पद बचेंगे। अभ्यर्थियों को उम्मीद है कि नई सरकार का गठन होते ही चयन बोर्ड इन रिक्त पदों, देखिए इसमें कहीं भी सरकार की तरफ से कोई घोषणा नहीं की गई है, ये सब उम्मीद है, हो सकता है वाली बात है। यहाँ पर लिखा कि नई सरकार का गठन होते ही चयन बोर्ड इन रिक्त पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर देगा। चयन बोर्ड के सूत्रों का कहना है कि जल्द ही विज्ञापन जारी करने की तैयारी है। वहीं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भी एलटी ग्रेड के 1207 पदों को मैंने इस बारे में पहले ही जानकारी दी थी, कोई नई बात तो इसमें कहीं निकल के आई नहीं है। हालांकि आयोग ने एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 के तहत रिक्त रह गए जिन पदों को अग्रनीत किया था उन पदों का अधियाचन माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने आयोग को अभी तक नहीं भेजा। इसके बारे में भी मैंने आपको जानकारी दी थी, जिसमें एलटी ग्रेड के पदों की संख्या अभी और बढ़ेगी। अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि आयोग जल्द ही विज्ञापन जारी करके भर्ती प्रक्रिया शुरू करे। अरे तो क्या होगा 1207 पदों का। वहीं प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 2000 रिक्त पद पड़े हैं, जिनका अधियाचन इसके लिए विद्यार्थियों ने पिछले दिनों प्रदर्शन किया था। 2000 पद असिस्टेंट प्रोफेसर के खाली हैं, इन पर भर्ती की जाए। तो लिखा कि उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को भेजा जाएगा। वहीं प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के विधानसभा में बहुत सारी चीज़ें हुई। नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है, केवल दो लाइन में यही थोड़ा सा है कि इनमें से तकरीबन सत्रह हज़ार पदों पर जल्द ही भर्ती शुरू करने की तैयारी है। तो देखने वाली बात होगी कि आखिरकार ये भर्तियां जो है वो कब होती हैं। भर्तियों और रोजगार के मुद्दे पर ये सरकार उदासीन है, पहले भी थी, हमेशा रहेगी। सरकार की यही नीति है, मैं स्पष्ट रूप से कहता हूं। और सरकार ने इस तरीके के बड़े बड़े दावे पिछली बार भी किए थे कि हर साल शिक्षक भर्ती आएगी, हम नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनाएंगे, जहाँ से प्राइमरी की वैकेंसी आएगी, जूनियर की आएगी, सब कुछ आएगा, लेकिन कहीं कुछ भी हुआ नहीं है।
बहुत सारी भर्ती पचासों भर्तियाँ उत्तर प्रदेश की फंसी हुई हैं, रुकी हुई हैं, चाहे वह एडेड भर्तियाँ हों या यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती हो, बहुत सारी भर्तियाँ जो हैं आज तक उस पर निर्णय ही नहीं हो पाया है। उत्तर प्रदेश में उपयुक्त विकल्प के अभाव में लोगों ने इसको, इस सरकार को वोट दिया है। चूँकि समाजवादी पार्टी की जब सरकार थी उत्तर प्रदेश में तो उस समय बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार था और विद्यार्थी उस भ्रष्टाचार को भूल नहीं पाए थे भर्तियों। आज के समाचार पत्रों में लिखा हुआ है कि संविदा भर्ती के लिए आवेदन लेकर के भूला शिक्षा विभाग, 20 कस्तूरबा विद्यालयों में होनी थी भर्ती। इन विद्यालयों में भर्ती के लिए आवेदन भी ले लिए गए थे, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं किया गया है। वहीं पर परीक्षा टालने के लिए मुख्य न्यायाधीश से आग्रह किया विद्यार्थियों ने। दो महत्वपूर्ण भर्ती परीक्षाओं की तारीख मेल खाने से अभ्यर्थियों में असमंजस की स्थिति है। उत्तर प्रदेश एच जे एस मुख्य परीक्षा 2020 और पी सी एस 2021 मुख्य परीक्षा होनी है। काफी अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने दोनों भर्तियों में आवेदन किया है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग विभागीय परीक्षा के लिए 30 अप्रैल तक कर सकेंगे आवेदन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने विभागीय पदोन्नति के लिए परीक्षा कराने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। अधिकारियों कर्मचारियों से 30 अप्रैल तक आवेदन मांगा गया है। उत्तर प्रदेश प्राविधिक शिक्षा अध्यापन सेवा परीक्षा 2021 से संबंधित व्याख्याता कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स अभियंत्रण रसायन भौतिकी गणित का इम्तिहान मंगलवार 22 मार्च को आयोजित होगा। सूबे के 5 जिलों में 99 परीक्षा केंद्रों पर दो सत्रों में परीक्षा कराई जाएगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से पीसीएस की वैकेंसी आ गई है। 250 पदों पर यह भर्ती होनी है। यहाँ पर पूरी यहाँ पर चीजें लिखी हुई हैं, योग्यता क्या है, पात्रताएं क्या है, चयन प्रक्रिया क्या है। आवेदन की जो लास्ट डेट है वो 16 अप्रैल रखी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट U P P S C dot U P dot N I C dot in पर जाकर के देख सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। आज से खुलेगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय, परीक्षाओं पर निर्णय लेने का दबाव है। विश्वविद्यालय में 22 अप्रैल से परीक्षाएं होनी है और अभी तक ये कहा गया ऑफलाइन विद्यार्थियों का कहना है कि ऑनलाइन परीक्षा ही होनी चाहिए। जब ऑनलाइन पढ़ाई हुई है तो ऑनलाइन परीक्षा होनी चाहिए, ये विद्यार्थियों की मांग है। इसके लिए लगातार प्रयागराज में प्रदर्शन हो रहा है। लिखा हुआ है कि छात्रों ने तय किया है कि सोमवार को विश्वविद्यालय खुलने पर आज परीक्षा नियंत्रक कार्यालय और कुलपति कार्यालय में ज्ञापन देंगे। अगर इसके बाद में भी कोई निर्णय नहीं हुआ तो मंगलवार को आंदोलन तेज हो जाएगा। पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद में 10 साल तक सरकारी अस्पतालों में सेवा देनी होगी, नहीं तो 1 करोड़ चुकाने होंगे। पी एस, पी एम एस चिकित्सकों ने NEET PG mop round counselling में भरना होगा एक बॉन्ड। लिखा हुआ है कि प्रदेश के विभिन्न सरकारी अस्पतालों में कार्यरत एमबीबीएस चिकित्सकों को NEET PG mop up round counselling में भारांक दिया जाएगा। इसके तहत उन्हें बॉन्ड भरना होगा। पीजी करने के बाद उन्हें 10 साल तक सरकारी चिकित्सालयों में सेवा देनी होगी। ऐसा नहीं करने पर 1 करोड़ की धनराशि प्रदेश सरकार को चुकानी होगी। अगली सूचना यूपीटीईटी को लेकर के लिखा, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा रिजल्ट इस सप्ताह के अंत तक जारी हो सकता है। यूपीटीईटी रिजल्ट परीक्षा नियामक प्राधिकारी की वेबसाइट पर उपलब्ध होगा 25 मार्च के बाद। लिखा है कि हिंदुस्तान सूत्रों के अनुसार यूपीटीईटी के रिजल्ट अब 25 मार्च के बाद जारी किया जाएगा, यानी इस सप्ताह के अंत तक जारी किया जा सकता है। गौरतलब है कि योगी सरकार 25 मार्च को सीएम पद की, तो देखिए ये सरकार इतनी लापरवाह है, इतनी गैर जिम्मेदार है। स्पष्ट रूप से बता दूं कि इतने दिन हो गया, 10 तारीख को, अ, परिणाम की घोषणा कर दी गई थी कि किसकी सरकार बनेगी। उसके बाद से 10 दिन पूरे हो चुके हैं और अभी तक बहुत सारी भर्तियों के इन्होंने परिणाम तक जारी नहीं किए हैं। चाहे दरोगा भर्ती हो, यूपीटीईटी हो या अन्य बहुत सारी भर्तियां उत्तर प्रदेश में, सब कुछ रोक करके रखा गया है। यूपीटीईटी के लिए विद्यार्थी सोशल मीडिया में हैशटैग भी चला रहे हैं, अभियान भी चला रहे हैं और सरकार से मांग भी कर रहे हैं कि यूपीटीईटी के जो परिणाम है वो जल्द से जल्द जारी किया जाए। वैसे भी यूपीटीईटी के विज्ञापन में भी देरी हुई, परीक्षा में भी देरी हुई और अब परिणाम में जानबूझ करके देरी की जा रही है। सरकार को इसकी कोई चिंता नहीं है कि विद्यार्थी नाराज हो जाएंगे तो क्या होगा, बेरोजगार नाराज हो जाएंगे तो क्या होगा। सरकार को ये चिंता रहती है कि पिछ-, कोई पिछड़ा वर्ग नाराज हो जाएगा तो उसका उप मुख्यमंत्री बना दें, कोई ब्राह्मण वर्ग नाराज हो जाएगा तो उसका उप मुख्यमंत्री बना दे, कोई दलित वर्ग का कोई नाराज हो जाएगा तो उसको मंत्री बना दें। और इसी तरीके से कैबिनेट मंत्री के बारे में सरकार सोच रही है, बहुत सारी चीज़ें सोच रही है कि किस जाति को कितना क्या है, उस तरीके से उनको मंत्री बनाया जाए। लेकिन सरकार ये नहीं चिंता कर रही है कि अगर जो है बेरोजगार नाराज हो जाएंगे तो उनका क्या होगा, विद्यार्थी ना-, नाराज हो जाएंगे तो उसका क्या होगा। एक बात मैं स्पष्ट बता दूं कि जो भाजपा के समर्थक हैं या जो कोई भी हैं जिन्होंने वोट दिया है और लगातार वोट देते हैं, उनसे भी अगर आज आप लोग बात करेंगे तो वो भी इस बात को मानते हैं कि भाजपा सरकार रोजगार के जो मुद्दे पर वो फेल हो चुकी है और वो संजीदा नहीं है। पंजाब का चुनाव और उत्तर प्रदेश का चुनाव एक साथ में हुआ था। पंजाब में सरकार काम करने भी लगी है और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, पंजाब में पच्चीस हज़ार भर्ती को मंजूरी भी दी जा चुकी है, लेकिन उत्तर प्रदेश में अभी तक कुछ भी नहीं किया गया। ये हो गया सूचना यूपी ट्रिपल एस सी की है। लिखा है आबकारी भर्ती परीक्षा परिणाम को चुनौती। यूपी ट्रिपल एस सी की एक और भर्ती को विद्यार्थियों ने चुनौती दिया है। लिखा हुआ है कि आबकारी सिपाही भर्ती 2016 परीक्षा परिणाम को हाईकोर्ट में चुनौती दे दी गई है। प्रमोद कुमार सिंह की ओर से दाखिल याचिका में महिला और पुरुष अभ्यर्थियों के लिए बनाए गए मानदंडों पर सवाल उठाए गए हैं। कहा गया है कि पुरुष अभ्यर्थियों के लिए फिजिकल क्वालिफाई करना काफ़ी मुश्किल है, जबकि महिला अभ्यर्थियों के लिए इसे पास करना महज औपचारिकता भर है। साथ में हाई मार्क्स लाना बेहद आसान है। यह संविधान के अनुच्छेद 14, 15 और 16 का उल्लंघन है। असल में अभी हाल ही में यूपी ट्रिपल एस सी ने आबकारी भर्ती का परिणाम जारी किया है और उसमें जो महिलाओं की संख्या है वो काफ़ी है, जबकि महिलाओं को 20% रिजर्वेशन दिया गया था। उस कैटेगरी के अलावा सामान्य वर्ग में बहुत सारी महिलाओं को चयन किया गया है। विद्यार्थियों का यह कहना है कि महिलाओं को, महिलाओं को जो फिजिकल में बहुत सारी छूट दी गई थी और अगर, अगर महिलाओं को सामान्य वर्ग में चयनित कराना था तो उनको सामान्य वर्ग के मानदंडों को पूरा करना चाहिए था। अ, ये जो जारी किया गया है नोटिफिकेशन में कह-, कहा गया था उस हिसाब से इक्यासी महिला अभ्यर्थियों का चयन होना चाहिए था, लेकिन 200 से ज़्यादा महिलाओं का चयन हो गया है। इसीलिए विद्यार्थी कोर्ट चले गए। देखते हैं क्या होता है। और ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा आपके काम को तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।